मैं जेब में एक पोटली लेके चलता हूँ लाल टोपी और लाल पोटली ये अन अन दाता के पच्छ में हराने के लिए उन्हें भागाने के लिए अन संकल्ब लेकर के चलता हूँ जैन्त को बीजेपी की ओर से मिले नियोते के बीच अखिलेश यादव ने गटबंदन की ताकत दिखाई जाटलाइन में ही आरेलडी के मुखिया के साथ मंच साजा किया और चौधरी चरण सिंग की दुहाई देकर किसानों को सावधान किया ये चुनाओ जहां किसान के भविस्ट का है नौजवान के भविस्ट का है वैपार को आगे बढ़ाने का है वहीं 24 चरण सिंग की विरासत को आगे बढ़ाने का भी है भादी जनता पार्टी ने किसानों को कहा कि उनकी आय दोगनी होगी और तीन कानून क्यों बापिस ले कि यह बोट के खात्र लियें इसने में किसान भाईयों को यहां साबधान करना चाहता हूं अखिलेश को पता है कि बीजेपी जाटों के मनुहार में लगी है अमिच्छा ने खूद मोर्चा संभाल रखा है ऐसे में कहीं बात बिगड़ना जाए लिहाजा अखिलेश ने किसान क्यों लागू किये थे और तीन कानून क्यों बापिस ले लिए इसलिए मैं आर एल्डी और समाजवादी पार्टी का गड़बंधन है किसान भाईयों को भरुसा दिलाना चाहता हूं कि कोई भी ऐसे काले कानून उत्तर प्रदेश में कभी लागू नहीं हो पाएंगे मुजफर नगर में अखिलेश और जेयंट का एक साथ दिखाई देना कई सन्देश दे गया ये साथ जेयंट को बीजेपी के नियोते का सबसे बड़ा जवाब भी था वैसे बीजेपी अब भी जयन पर दोरे डाल रही है पश्चमी यूपी की लडाई बेहत धारदार हो चली है एक और बीजेपी के दिगज डटे है योगी मेरट से लेकर हस्तेनापुर तक और बीजेपी के अध्यक्ष शाह जहापुर में विरोधियों को खेर रहे है वहीं मुजफर नगर में अखिलेश यादव और जैन चौदरी गडबंदन का तम दिखा रहे है योगी जी ने एक लाग चानीस हदार करों रुपे का गन्ने का भुकताम दिया एक लाग चानीस हदार करों रुपे का भुकताम दिया यानि वो भी उदाख खोड़ करके चले गए ते 11,000 करों रुपे वो भी दिया और एक लाग चानीस हदार करों रुपे कम से कम अब चुनाव आ गया है अपना संकल पत्तों पढ़ ले जो जो वादे किये थे क्या वादे पूरे हुए हैं उनका हर वादा हर वादा जुमला निकला जूटे विग्यापन दिये आज भी आकड़ों की खिलवाल कर रहे है और जब भार्दी इंता पार्टी घिर जाती है तो बुन्यादी मुत्नों से हट करके काम करती है बीजेपी दना दन आरोप लगा रही है तो अखिलेश या तक बीजेपी के किसी भी आरोप का जवाब देने में संकोच नहीं कर रहे अब कर्फ्यू नहीं लगता है अब अपरादियों को जब सरकारी बुल्डोजर चलाकर कि निस्तना बूत किया जाता है तो अपरादियों के संद्रक्सकों की भर में कर्फ्यू लगता है जनता के लिए कर्फ्यू नहीं लगता है मुझफर नगर में अखिलेश से कहराना को लेकर भी सवाल हुए इस बार भारती जनता पार्टी का राजनतिक पलाइन होगा और आपने देखा नहीं हमारे बाबा मुख्यंति का कैसा पलाइन हुआ है मुझफर नगर में अखिलेश यादर को एक बचे ही प्रेस कांफरेंस करना था लेकिन वो देर से पहुँचे उन्होंने आरोप लगाया कि दिल्ली से उनके हलिकॉप्टर को उनने ही नहीं दिया गया आज तक ब्योरो